तो क्या आपने इश्वर का अनुभव किया है? आप ये परश्ण इतनी आसानी से पूछ रहे हैं। जब आप भगवान कहते हैं, तो मैं चाहता हूँ, आप ये समझें। आप भगवान कहते हैं, तो आप किसी इंसान या चीज की बात नहीं कर रहे हैं। आप भगवान कहते हैं, तो आप अपनी रचना के स्तरोत की बात कर रहे हैं, है ना? है कि नहीं? आप भगवान कहते हैं, तो आप अपनी रजना के स्तरोत की बात कर रहे हैं, जहां से आप आए हैं मेरे जीव का स्तरोत क्या है, आप ये पूछ रहे हैं तो आप मुझे पूछ रहे हैं, क्या आपने मेरे जीव या अपने जीव के स्तरोत का अनुभव किया है? क्योंकि यह अलग नहीं हो सकता. अभी, शायद आपका जीव और मेरा जीव बहुत अलग हो, लेकिन इसका स्तरोत अलग नहीं हो सकता. तो जब आप पूछते हैं, क्या आपने इसका अनुभव किया है? आप पूछ रहे हैं, क्या मैंने आपके अस्तित्यों के स्तरोत का अनुभव किया है? है ना? तो सवाल की गहराई ने अब भी आपको पीड़ा नहीं दी है. ये सतेह पर है. बस जिग्यासा. ठीक है, फिर भी हम इससे देखेंगे. ये पूछना कि मेरी रचना का स्तरोत क्या है? इसका मतलब है, मैं यहां मौजूद हूँ, पर अपने होने की मूल भूद बातें भी नहीं जानता. है ना? यही इसका मतलब है. मैं कौन हूँ, इसके मूल को जाने बिना. अगर आप इसका मतलब समझते हैं, तो ये छोटी बात नहीं है. ये आपको चीर देगा. जैसा कि, शायद हमने कल ये बात की थी. अग्यानता का दर्थ, ना जानने के दर्थ को आपको चीर देना होगा. सिर्फ तभी ये प्रश्न वाकई सार्थक बनता है. कहां हैं? बताईए. भगवान कैसे हैं? बताईए. ये कोई, ये एक सवाल नहीं है. ये एक सामाजिक बहस है जो चल रही है. एक सवाल का मतलब है, एक सवाल का स्तुरोथ होना चाहिए अज्ञानता और ज्ञान प्राप्त करने की चाहत. है ना? ये एक सच्चा सवाल है. है कि नहीं? एक सच्चे सवाल का मतलब है कि ये न जानने से जानने तक जाना चाहता है. यहीं. एक सवाल न जानने से जानने त अगर कोई इसका मूली नहीं जानता कि वो कौन है, सबसे बुनियादी, सबसे मौलिक और अंतिम, क्योंकि आप जीवन में जो कुछ भी करते हैं, अगर आप अपने अस्तित्तो के आधार को ही नहीं जानते, तो ये पूरी जिन्दगी बक्वास है, है ना, है की नहीं? अगर कोई ये नहीं जानता कि उसके होने का आधार क्या है, तो इसका मतलब है कि जब आप पूछते हैं, भगवान कहा है, भगवान क्या है, आपने उनका अनुभव किया है, आप उन्हें जानते हैं, जब आप ये सवाल पूछते हैं, तो आप खुद से कह रहे हैं, कि मेरा जीवन बक्वास है, मेरे जीवन में शुरू से अंतक सब कुछ बक्वास है, शायद उस एहसास का असर अभी तक आपके अंदर गहराई में ना गया हो, इसे जाना चाहिए, आपको न जानने का दर्थ पता होना चाहिए, फिर आप बिना जाने यहाँ नहीं रह सकते, आपको जानना ही होगा जब ऐसी स्थिती आ जाती है आपके भीतर ये ज्वाला धदकने लगती है कि आप बिना जाने एक भी दिन नहीं सो सकते फिर ये दूर नहीं है क्योंकि जो आप जानने की कोशिश कर रहे हैं वो आपके भीतर है अगर आप जानने की लालसा से धदक रहे हैं और जो आप जानना चाहते हैं वो उपर स्वर्ग में हैं तो वो कठिन होगा अगर जानने की चाहत आपको जला रही हो तो ये तुरंथ हो जाएगा क्योंकि ये ठीक यहीं है चलिए शुरू करते हैं आपके विश्वास से और आप जिस पर भी विश्वास करते हैं जो भी आपकी समझ है उससे क्योंकि हम केवल आपकी मौजूदा स्थिती से ही शुरूआत कर सकते हैं लोगोंने हमेशा आपको बताया है भगवान हर जगा है कैसा है? या उन्होंने आपको न भी बताया हो चाहे कोई भी धर्म या संस्कृति हो उन्होंने ये बताया है लेकिन अगर उन्होंने न भी बताया हो तो अपनी खुद की बुद्धी से अगर आप इस पर गौर करें तो आप देख सकते हैं कि अगर भगवान जैसा कुछ है, तो उसे हर जगा होना चाहिए. अगर मैं उन्हें अपने मंदिर में बंद करके आ सकता हूँ, तो वो आपके किसी काम के नहीं, है के नहीं? तो अगर भगवान जैसा कुछ है, तो उसे हर जगा होना होगा. अगर वो हर जगा है तो उसे यहां भी होना चाहिए वहां भी, वहां भी, वहां भी